हेलोग दोस्तों गूड मौ içड रॉच्ज़ा सुपर वाध तो और सका리 होती मेरा कुछ स्वत्वरच्भी lot तो लेटी होता में लेकिन आज तो भी नहीं हुआ है काम और हम भी सम्मास्ते स्वास्ते दूस्त स्वागेता आप लोग करें कि रावाट फैमिली ब्लोग में आज की ब्लोगिंग की शुरुआत हो रिए सुबहे की 11 बजे से हाई राम जी और आभी मैंने के वाल कपड़े दो रखें पाकि मेरा कुछ भी काम नहीं हो रखा है और जब भी मेरा काम और वेचे न आज वैसे तो लेटी होता है फिलाल लेकिन आज तो बिल्कुल भी नहीं हुआ है काम क्योंकि आज है रावजी घर पर और रावजी ने सुबह सुबह लगा रखी है मूवी तो फिर इदर उदर उदर जाती हूँ तो गूंगूंके अच्छ अब हम लोग तयार भी हो रख है क्योंकि हम लोग ने जाना है मंडी और आज हमारे गर पे कोई आ रहे हैं तो फिर जल्दी-जल्दी काम भी निप्टाना है तो आप लोग बने रहे ना व्लॉग में आप भी देखोगी क्या कौन आने वाला है आज गर पर चलो जोस्तों हम कंबल फोल्ड गी लेकिन चादर सही नहीं करेंगे तो ऐसे रख करते हैं तो एसे काम कर देते हैं अब हम एफिलाल मेरे घर की आलत हैंसी उरुखिए देखो अब जाए तो आप वो ना गर इसलिए तो लेट होगी मुझे लगा आप मेरी हेल्प करोगे थोड़ी है जाए कि मेरे उसमें भी आप होगी एक है लेस कोड़े सबस्तों है अपहनले लेट से स्ची अब मेन करते हैं कि और यह अधिए कि अधिए कि दोस्तों लोग पहुंच चुके हैं घर पे और मंडी में दो नारेल के पानी पी लिया ना पेड़ ऐसे हो गया ना उन्होंने किया कि एक नारेल का जो मेरको नारेल मिला था जो मैंने लिया था तो उसका पानी मीठ्षा नहीं था मतला तो निनन ऐसे सुना और सना सर दी अचे नाघ्ड इस तो दूसरे पी लो पह कर दी थे मैंने का चलो ठोल आप एक कि और बढत Acts लम घंप का हम कुछ भी काम करके नहीं गए थे दोनों मंडी गए थे और आवजी ने देखो टीवी देखिए और टीवी बी बन नहीं कि देखो टीवी पे लाइट ऐसी आ रखिए वहां पर अभी ओन कर रहे हो बतो यह बतो आप छी पहले तो आपने पैर नहीं दोए पूरी मंडी अब राव जी अब घुनारियल पानी और आपने चेयर में बैठ जाओ मैं सोफेश इङ कर देती हूं हं इस आप पता है पापा घर पे है आज खुल खुल जा शिम शिम आगे का दो ता है यहाँ आगे मेरे चंगू मंगू करेंट थे पाराइक पस्प्रेरा लोग आगे कि स्थेंट पॉला अदरी पॉल्ड आदी बीजै फार आदी के जडिले जागें इसने बोला आदी प्रिए आदी बीजैं आदी ओर कि यह जो खिर रहे हैं है क्यों किसा लगड़ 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 राप अरप क्या हुआ है कि अठी टाने सहीं पर गड़ भूगड़ सब्सक्राबतायád अठीज लगड़ कि पर बेफ लिखाई काकांव शेषिया अयां है मैठ के पीरेड का जिसके टैना अफर टैना है मिठे लियो भई मिठे मिया आरत है गोल्ड मेडल मिलरोल्ड अरे तु अरे तु अकेला था पर बंदा है अरे गोल्ड आरत है तु अरे प्लिवाज मिलरो अरी के वेडी का तु अरे बंदा है माम मामम अरे टैना है तु आरे टैना वे गाले गमैले सै तु आए तु आए मारे क्लास में कुछ दीदिया है ना वाइस केपटन ब्लू की रेड की यलो की और ग्रीन की कौन चाल एक्जाम्पी बात कर ला तो आज ही वेटा एक्जाम्पी है तो फिर ना अमा उन्हें ना सारे बच्चों को गलता बोला तो फिर ना उसमें कहीं चले ना वो बोली कि कौन बखते हैं और बोल रही है की उसमें दोस्ट के जगा डूसमन रहेंगे तो फिर मैंने इच बस इतना बोल दिया उसमें हाज आई दोस्टी नहीं रहेगी तो फिर हम दोस्ट के ऊज़ने कर दीई सोगी सॉड़ी कर दीए मापके लिए कुछ लाई हूं क्या क्या गाजर गाजर का खीरा खीरा नारील पानी तो दोस्तो बच्ची आगए मेरे स्कूल से और मैंने घर काम निप्टा सुफो अगरा सही किया तो इतने में रावजी उपर कपड़ी पलग के आगए यह वाला काम मेरे थोड़ा आज कम हो गया तो फिलाल अब मैं बच्चों को रावजी को देती हूं कुछ खाने पीने के लिए तो आप लोग बने रहे ना मारे साथ ब्लॉग में जुग जुग जी ओ आरव ने यहां पर पता नहीं यह सिक्चे क्यों फैला के रखें इसके ना उसको खूब सारे सिक्चे दे रखे थे कापी सारे कमने खर्च भी कर लिये और मैंने उनके लिए चार्ट बना रखें अम्रूद अच्छे नहीं है ना अब रावजी खा रहे खाना उदर आने भी खा रही है खाना आरव ने खाना नहीं खाया है और फोन पर बैठाया है इसने अपने पापा के साथ चार्ट खा लिया था नारियल पानी पी लिया था अब भी सोच रही हो कि जो मैं सब्जी लेकर आई हूँ अभी मैंने पहुली तद नहीं अब उसको मैं रख रहती हूं फ्रीज में है घट सी और जो मैं अमृद देके आई थी मैंने अभी जब चार्ट बनाया था उसमें अमृद डाला था तो रावची बोलें कि इस बार क अच्छे नहीं है वो ना खटे हो रहे ना मीठे हो रहे हैं कड़ोए भी नहीं हो रहे अजीब सा टेश्ट है तो फिलाल पहले मैं सब्जी रख लेते हूं फिर मिलते हूं आप लोगों से तो ना सब्जी मैं लेके आई सिम्ला मिर्च माटर और यह क्या होगा यह रावजी ल प्यास दिये 100 रुपे के 2 किलो गाजर है 30 रुपे किलो और आवले लेके आई हूं इस बार यहां पर आवले सस्ते हो गए 40 रुपे किलो आलू है नए वाले और इसमें केले हैं और टमाटर यह हैं बीन्स और पत्तगोवी और नीबू और यह हैं वो क्याना में लेस्ट रुपे किलो दिये और यह दिये 80 रुपे किलो हैं अगर किलो लोगे तो बोला 80 रुपे किलो और डेड़ किलो लोगे तो सौ रुपे के फ्रेंड्स टॉफी मम्मी मतल चिलने लग गए हैं मम्मी आप मतल चिल रहे हो इसमें मेरे पास अभी कुछ भी काम नहीं है तो प्रोच्रियों कि मतल चिल के रख लेती हैं कितने जारे मतल में इसमें रखती हूं टिलोग पोलेधीन में और इसको फिर जैसे मटल डालेंगी कि इसमें इसको लोग कर दोंगी और फ्रीजर में डालें लोग दिदी फ्रीजर में तो बिरे काफी जीन से जाते हैं वाव मतल मुझे जाद़ा नी पसंदना लाश्ट आइम पता है आपको ममा के मतल फोर मंथ चले जब सीजन सी खतम हो जाता है ना मतल का तो ममा ने ये थेली भरके रखी हुई थी फ्रीजर में तो ऐसे कि वैसी ही थे अच्छा तो ममा ने फोर तो अभी तो मतल जैसे महंगे होते हैं ना तो जब सी मतल सश्टे हो जाएंगे तो ना कूप सारे मतल लेकर आऊंगे और ऐसी पॉलेजिल लेकर आऊंगी ना जीट वाप वाली ओके और फ्रीजर में डाल दूगी अपुच बोल रहे थे हैं तो मैंने का जैसे आनने के अच्छा एसी मैं बीन्स भी करते हैं बीन्स भी दो के चुटी-चुटी पीसिस करके और वो भी मैं फ्रीजर में डाल दूगी ना वो भी लॉंग टाइम चलते हैं आ मुम्मा बोल रहे देना कि मुम्मा मेरे कुछ लाए है वो ये रहा गाजर गाजर कम उसमा गया अच्छ फ्रेंच तो हम मिलते हैं थोरी देर बाद फ्रेंच तो देखो भाई क्या कर रहा है और यहां पर मुम्मी पापा मतल छेर रहे और यहां पर भाई क्या कर रहा है उल्टे काम या पापा ने बोला पापा ने बोला बैट निकालना है और बैट और ग्रप ग्रप अभी मुझे तो मज़ा है था हम वो यह करें कि तुझे आने चाहिए चुड़ा रही है मुझे क्या आप भी आओ वाव देखो कितने सारे मता छिल गए है और यहां पर यह यह इतनों से एक दो तीन चाल पांग शेटा दाल टैन या ट्वाइब बाकी त्वेंटी बाकी रही होंगे ना तो दो इसमेंने किचन वी साफ कर दी है आप मतर भी छिल दी अफ लाल तो अभी राव जी ने अभी फोन किया तो राव जी बोल रहिए कि अभी पहुंचने बालें पहले राव जी ने बोला कि में लिए दो चाय बनादे सबåना के साथ में कपड़्रह कर देती हुँ और कुछ कपड़े परेश करने के लिए जाके परेश करूंगे सारे कपड़े बजाएंगे कल एक साथ मैं तभी परेश होंगे तो फिलाल मैंने अभी यहां पर सारे कपड़े रखे हुए हैं मैं इनको जट से फोल्ड कर देती हूं कैसे यह चोटी उंगली जो होती है ना पायर की यह इसी चीज के लिए बनी है बाबो यह कभी बेट के किनारे पे लगती है हमें से लगती है ना इस उंगली पे कभी बेट के किनारे से लगती है कभी टेबल के किनारे से लगती है कभी दहली से लग जाती है छोटी उंगली पे इस इसी चीज के लिए तो है वो इसी चीज के लिए बनिये चोटी उंगली है ना मुझे तो ऐसी लगता नुए उसी चीज के लिए तो बनिये तो उस पर कभी कभी लग भी जाये तो क्या करें फिर